हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं देखिए आपके लिए इस ब्यूटीफुल डिज़ाइन की वीडियो लेके आई हूँ। इसे आप मन चाहे किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ के cardigan में, jacket में, बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में, gents के cardigan में, फुल स्वेटर में, हाफ में, जिसमें मर्जी डालिए, हर एक में बहुत सुंदर लगेगा। सिर्फ फोर रो, चार सिलाइयों का हमारा ये डिज़ाइन है। चार चार सिलाइयों में ये डिज़ाइन पड़ेगा, जिसमें से दो सिलाइयाँ उल्टी तरफ से बिल्कुल उल्टी डलेंगी। इसमें हर सिलाई उल्टी तरफ से सिर्फ उल्टी उल्टी ही आएंगी और सीधी तरफ से ही ये हमारा डिज़ाइन बनेगा। इस तरह से फोर फोर रो को ही आपने पूरे cardigan में, jacket में, जिसमें भी डालेंगे उसमें रिपीट करते जाना है। बहुत इजी, बहुत आसान और बहुत प्यारा पैटर्न है। और इसके लिए जो हमें फंदे चाहिए वो एट के मल्टीपल से देखिए, ये आठ फंदों में ये चार फंदे उल्टे और चार फंदों का डिज़ाइन है, ये आठ फंदों में डलता है। ये आठ फंदे, आठ फंदे, आठ फंदे, आठ फंदे ऐसे करते हुए जाना है। लास्ट में आपने चार फंदे ले लेने हैं। किसी भी प्रोजेक्ट में अगर आठ आठ के मल्टीपल से जैसे मान लो फंदे नहीं डल रहे हैं, फंदे कम पड़ रहे हैं, तो ये वाले आप तीन तीन फंदे भी कर सकते हो बीच में। तो फिर अगर आप तीन तीन फंदों में डालोगे, अगर स्टार्टिंग में तीन डालोगे तो लास्ट में भी आपने तीन फंदे एक्स्ट्रा डालने हैं। इस तरह से आप इस डिज़ाइन को एडजस्ट कर सकते हो। ये वाला डिज़ाइन हमारा सिर्फ चार फंदों का है और चार चार फंदे हमने इसमें उल्टे डाले हुए हैं। इसी हिसाब से आप फंदों को एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए सिलाई में मैंने फंदे ले लिए हैं आठ दूनी सोलह और चार फंदे एक्स्ट्रा। तो इसकी फर्स्ट रो सीधी तरफ से देखिए, स्टार्टिंग के पहले चार फंदे आपने उल्टे ही बना ले। एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे उल्टे बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ कर लेंगे। धागा दूसरी तरफ करने के बाद एक, दो, इन दोनों फंदों में आगे से सिलाई डालते हुए हमने दो का एक कर देना है। इस तरह से दो का एक करने के बाद यहाँ पर जाली डालेंगे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे, ये एक, ये दो, दो फंदे सीधे। अब ये स्टार्टिंग से ही हमने पैटर्न को स्टार्ट किया है, तो देखिए हमारे आठ फंदे फंदे बनकर कंप्लीट हो गए हैं। ये चार फंदे तो स्टार्टिंग के हमने उल्टे बनाए। चार फंदे उल्टे बनाने के बाद आगे से सिलाई डाली, दो फंदों में दो का एक कर दिया, यहाँ पर जाली डाली, ये एक, ये दो फंदे सीधे। अब इसी डिजाइन को आगे रिपीट करेंगे तो कैसे करेंगे देख लीजिए। धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे उल्टे बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक, दो, इन दोनों फंदों में आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे।
दो का एक करने के बाद धागा अपनी तरफ़ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे और ये एक, ये दो फंदे सीधे। अब धागा अपनी तरफ़ फिर से लास्ट के चार फंदे उल्टे। इसी तरह से आपने पूरी रो ये बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। पूरी रो हमने ऐसे ही बनानी है। यहाँ पर आगे से सिलाई डालते हुए दो फंदों में दो का एक जाली और दो फंदे सीधे, फिर चार फंदे उल्टे, ठीक है। अब उल्टी तरफ़ से देख लीजिए क्या करना है। उल्टी तरफ़ से पूरी रो आपने ऐसे उल्टी उल्टी ही डाल लेनी है। उल्टी तरफ़ से हमारा कोई डिज़ाइन नहीं डलेगा तो ये सारी रो ऐसे ही सिंपल उल्टी उल्टी बन के आएगी। अब सीधी तरफ़ से ये हमारी थर्ड रो है, तो पहले स्टार्टिंग के चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे उल्टे बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ़ कर लेंगे। अब पहले हमने यहाँ पर दो का एक किया था, लेकिन अब हमने ये एक, दो फंदे सीधे बना लेने हैं, ठीक है। दो फंदे सीधे बनाने के बाद अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे, इस फंदे को उतार कर ऐसे सीधा कर लेंगे। एक फंदा ये हो गया, एक ये, इन दोनों को पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक, इस तरह से। तो थर्ड रो में चार फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, फिर जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा करते हुए दो फंदों में सिलाई डालेंगे, पीछे से दो का एक कर देंगे और इसी डिजाइन को पूरी सिलाई में रिपीट करते जाएँगे। धागा अपनी तरफ, ये एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ। अब इस फंदे को उतार कर ऐसे सीधा कर लेंगे, एक, ये दो, इन दोनों फंदों में पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे और यहाँ पर हमने जाली डाल दी। फिर ठीक है, जाली जरूर डालनी है, नहीं तो हमारे फंदे यहाँ पर कम हो जाएँगे। अब धागा अपनी तरफ करते हुए ये चारों फंदे उल्टे। अब फोर्थ रो उल्टी तरफ से हमने पूरी उल्टी बना लेनी है, फोर्थ रो पूरी उल्टी।
इस तरह से। तो ये सिर्फ़ चार सिलाइयों का डिज़ाइन है। इन्हीं चार सिलाइयों को आपने पूरे अपनी सिलाई डिज़ाइन में रिपीट करते जाना है। ऐसे आगे आगे बनाते जाओगे तो इस तरह से ये ब्यूटीफुल डिज़ाइन बनकर आएगा। बहुत सुंदर, बहुत प्यारा डिज़ाइन बनता है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जिस भी प्रोजेक्ट में ट्राई करेंगे मेरे साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को अभी सब्सक्राइब कर देना। वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। फिर मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.